हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज इस वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूं Rahu in the second house की। तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले जानते हैं कि सेकंड हाउस क्या होता है। हमारे चार्ट का दूसरा भाव यानी कि सेकंड हाउस जो रिप्रेजेंट करता है हमारे बैंक बैलेंस को, हमारी फैमिली को, हमारे रिसोर्सेज को और हमारी ज़ुबान को भी। हम किस तरह से लोगों के साथ बातचीत करते हैं, हम कितना मीठा बोलते हैं या कड़वा बोलते हैं, ये सभी चीज़ें हमारे सेकंड हाउस से निकल कर आती हैं। तो जब राहु सेकंड हाउस में बैठते हैं तो इनका प्रभाव हमारी ज़ुबान के ऊपर भी पड़ता है, हमारे बैंक बैलेंस के ऊपर भी पड़ता है और इवन हमारी फैमिली के ऊपर भी इस चीज़ का प्रभाव रहता है। तो सबसे पहले बताना चाहूँगा राहु के बारे में। राहु जिस भी साइन में बैठते हैं या जिस भी प्लैनेट के साथ बैठते हैं उसके प्रभाव को बढ़ा देते हैं। और जिस साइन में बैठते हैं, जैसे मंगल के साइन में बैठते हैं तो हमें चार्ट में मंगल को भी देखना पड़ेगा कि मंगल कितना प्रभावशाली है, कितना डिग्निफाइड है। या जिस भी राशि में बैठते हैं, अगर बुध की राशि में बैठे हैं तो चार्ट में बुध को भी देखना पड़ेगा, यानी कि डिस्पोजिटर मैटर करता है कितना स्ट्रांग है। और अगर डिस्पोजिटर अच्छी पोजीशन में होगा तो राहु के जो प्रभाव है डेफिनेटली काफ़ी अच्छे होंगे। तो राहु टॉरस राशि में, जेमिनी राशि में, वर्गो राशि में और एक्वेरियस राशि में, इन चार राशियों में काफ़ी अच्छे रिजल्ट देते हैं। और इनके अलावा बाकी की राशियों में भी रिजल्ट अच्छे हो सकते हैं अगर डिस्पोजिटर प्रभावशाली होगा, केंद्र या त्रिकोण में हो, अच्छी राशि में हो तो अच्छे प्रभाव रहेंगे। अब जनरल प्रभावों की बात करते हैं। राहु जब सेकंड हाउस में होते हैं तो सबसे पहले व्यक्ति के अंदर कौन से गुण होते हैं? ऐसे व्यक्ति की जो जुबान है वो काफ़ी अच्छी हो सकती है। ऐसा व्यक्ति जो मैग्नेटिक स्पीच बोल सकता है, लेकिन डिपेंड करेगा कि राहु के ऊपर कौन से प्लैनेट्स की दृष्टियां आ रही हैं। अगर राहु मैलेफिक हो रहा है तो जुबान कड़वी भी हो सकती है। ऐसे व्यक्ति को ज़्यादा बोलने का ऑब्सेशन रहेगा और बात बात में गालियां निकालना, इस तरह की जुबान व्यक्ति की होने के चांसेस रहेंगे। राहु स्मोक को रिप्रेजेंट करते हैं तो सेकंड हाउस में अगर मैलेफिक राहु होंगे तो व्यक्ति स्मोकर हो सकता है। काफ़ी ज़्यादा सिगरेट पीने की आदत या किसी भी तरह से धुआं मुंह में रखने की आदत हो सकती है। और जो राहु से जुड़ी चीज़ें हैं जैसे तंबाकू है, खैनी है, ऐसी चीज़ें हैं, इनकी भी व्यक्ति को एडिक्शन हो सकती है राहु अगर सेकंड हाउस में हो। इसके अलावा राहु यहाँ पर वेल्थ के घर में है तो राहु जहां पर भी बैठता है उस चीज़ के प्रति व्यक्ति की ऑब्सेशन रहती है। इसके अलावा जो सेकंड हाउस है वो वेल्थ के लिए देखा जाता है, बैंक बैलेंस के लिए देखा जाता है। तो राहु जब सेकंड हाउस में होते हैं तो उस व्यक्ति को ऑब्सेशन रह सकती है वेल्थ की भी। ऐसा व्यक्ति जल्दी से जल्दी पैसा कमाना चाहेगा, शॉर्टकट्स यूज कर कर पैसा कमाना चाहेगा। और अगर राहु यहाँ पर मैलेफिक है तो व्यक्ति को पैसा कमाने में दिक्कतें आएंगी, पैसा एक्युमुलेट करने में दिक्कतें आ सकती हैं। ऐसा व्यक्ति मैनिपुलेटिव होगा, दूसरों को धोखा दे सकता है, झूठ बोल सकता है, पैसा कमाने के लिए कुछ भी कर सकता है।
किसी भी हद तक जा सकता है अगर मैलेफिक राहु हो। अगर राहु यहाँ पर अच्छा बैठा है तो काफ़ी अच्छे प्रभाव भी देता है, व्यक्ति को पैसा कमाने में हेल्प भी करता है। ऐसा व्यक्ति जो ऐसे व्यक्ति की जो स्पीच होगी मैग्नेटिक होगी, जिसके ज़रिए ऐसा व्यक्ति दूसरों की जेब से पैसा निकलवाने में भी काबिल होता है। अब राहु की जो दृष्टियां हैं यहाँ से छठे घर पर पड़ती है, आठवें घर पे पड़ती है और दसवें घर पे पड़ती है। छठे घर पर जब दृष्टि पड़ती है तो कंपटीशन का हाउस है और राहु को शत्रु हंता कहा जाता है, क्योंकि छठे घर पर दृष्टि डालते हैं तो शत्रुओं का घर भी रहता है, तो वहां पर राहु शत्रुओं का नाश करते हैं। तो यहाँ पर यह दृष्टि शुभ मानी जाती है, क्योंकि छठे घर के ऊपर जितने भी मैलेफिक प्लैनेट्स की दृष्टियां होती हैं उतने अच्छे प्रभाव व्यक्ति को मिलते हैं। आठवें घर में केतु होंगे। जब भी राहु सेकंड हाउस में होंगे तो केतु की प्लेसमेंट जो होगी आठवें घर में होगी। जो केतु हैं वो जहां पर बैठते हैं वो यह शो करते हैं कि उस चीज़ को हमने पास्ट लाइफ में एक्सपीरियंस किया है। तो आठवें घर में केतु शो करते हैं कि ऑकल्ट चीज़ों के साथ हमारा काफ़ी ज़्यादा लेन देन रहा है पास्ट लाइफ में। ऑकल्ट चीज़ें जैसे astrology है, पामिस्ट्री है, टैरो रीडिंग है या तंत्र मंत्र विज्ञान है, ऐसी चीज़ें जो मिस्टिक चीज़ें हैं उनके साथ व्यक्ति का काफ़ी ज़्यादा जुड़ाव हो सकता है, क्योंकि राहु सेकंड हाउस में होंगे तो केतु अष्टम में होंगे। तो पास्ट लाइफ में जिन चीज़ों का एक्सपीरियंस किया है प्रेजेंट लाइफ में भी उनका प्रभाव आता है, क्योंकि जो पास्ट है वो केतु है और जो प्रेजेंट या फ्यूचर है वो राहु है। तो राहु जब सेकंड हाउस में होते हैं तो ऐसा व्यक्ति काफ़ी अच्छा एस्ट्रोलॉजर भी हो सकता है, लेकिन डिपेंड करता है कि राहु डिग्निफाइड है, राहु के ऊपर जो आस्पेक्ट है जैसे गुरु का आस्पेक्ट आ रहा है, जो बेनिफिक प्लैनेट्स का आस्पेक्ट आ रहा है, तो व्यक्ति काफ़ी अच्छा यहाँ पर एस्ट्रोलॉजर हो सकता है, प्रेडिक्शंस बहुत अच्छी कर सकता है। लेकिन अगर राहु यहाँ पर मैलेफिक्स के प्रभाव में है तो ऐसे व्यक्ति की जो प्रेडिक्शंस होंगी वो गलत हो सकती हैं या रफ प्रेडिक्शंस, जल्दबाजी में ऐसा व्यक्ति प्रेडिक्शंस कर सकता है। तो इस केस में हम यह कह सकते हैं कि राहु बहुत अच्छे रिजल्ट नहीं देगा। राहु का दसवें हाउस के ऊपर यहां से एस्पेक्ट आएगा। दसवां हाउस हमारे स्टेटस का है, फेम का है। अगेन वही थिंग, अगर डिग्निफाइड राहु है तो व्यक्ति को काफ़ी ज़्यादा फेम मिल सकता है। टेंथ हाउस में राहु के एस्पेक्ट की वजह से व्यक्ति फेमस हो सकता है अपनी किसी क्रिएटिविटी की वजह से या किसी ना किसी, जैसे astrology में है, अगर अच्छा एस्ट्रोलॉजर है तो अपनी astrology के लिए भी काफ़ी ज़्यादा ऐसा व्यक्ति फेमस हो सकता है। तो जैसे आप सभी जानते हैं कि राहु जो है मैनिपुलेटिव प्लैनेट हैं और सेकंड हाउस जो हमारा ज़ुबान है, जो हमारी स्पीच है, जब यहाँ पर राहु बैठते हैं तो व्यक्ति को काफ़ी ज़्यादा मैनिपुलेटिव बना देते हैं। ऐसा व्यक्ति बहुत ज़्यादा बोलने वाला हो सकता है और काफ़ी ज़्यादा झूठ बोलने वाला भी हो सकता है।
और ऑब्सेशन रहती है उन सभी चीज़ों के लिए जहां पर भी राहु बैठते हैं। तो बोलने की ऑब्सेशन हो सकती है, धन की यानी कि मनी एक्यूमुलेट करने की ऑब्सेशन व्यक्ति को हो सकती है, फैमिली स्टेटस की ऑब्सेशन हो सकती है। ऐसे व्यक्ति की फैमिली थोड़ी अनयूजुअल हो सकती है और जैसे फैमिली में सभी मेंबर्स एक ही तरह के काम कर रहे हैं, जैसे अगर पूरी फैमिली में प्रीस्ट्स हैं और वो प्रीस्ट ही रहेंगे, ऐसा व्यक्ति थोड़ा सा ऑकवर्ड फील कर सकता है और चाहता है कि उसकी फैमिली का स्टेटस हाई हो। तो ऐसा व्यक्ति दिखावे के लिए स्टेटस मेंटेन करता है और थोड़ा बहुत झूठ भी बोलता है। तो इस तरह की क्वालिटीज़ व्यक्ति के भीतर आ जाती हैं राहु जब सेकंड हाउस में होता है। तो यहाँ पर हमने देखा कि राहु की क्वालिटीज़ किस तरह से व्यक्ति को प्रभावित करती हैं। सेकंड हाउस में राहु होने की वजह से स्मोकर हो सकता है ऐसा व्यक्ति, उसके साथ साथ नॉनवेज खाने की व्यक्ति को हैबिट हो सकती है। डिपेंड करता है देश काल पात्र के ऊपर। अगर किसी ऐसी कंट्री में है यहाँ पर नॉनवेज ज़्यादा चलता है तो यहाँ पर ऑब्वियसली राहु जिसके सेकंड हाउस में होगा उसको नॉनवेज का जो शौक है वो ज़्यादा रहेगा। तो ये सब इस तरह के प्रभाव आपको देखने को मिलेंगे जब भी राहु सेकंड हाउस में होगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर यह वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ मेरा चैनल भी सब्सक्राइब करें ताकि मेरे आने वाले वीडियोस के जो नोटिफिकेशंस हैं वो आपको टाइमली मिल सकें। वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।